आज हम आपको बताने वागें कि कैसे आप बल्क में एडिटिंग किसी गी वीडियो का और सकते हैं अगर आपको बल्क में अपना डिस्क्रिप्शन चेंज करना है तो आप कैसे उसको करिएगा तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने वीडियो सेलेक्ट करने पड़ेंगे जिनको जिनको एडिट करने तो हम यहां पर दो वीडियो लेके चलते हैं ज्यादा शुरू में नहीं लेंगे क्योंकि इसमें टाइम लगेगा पिर और या तो आपके सर्वर पर डिपेंड करे है तो यहां पर दो वीडियो जिब हम सलेक्ट कर लेंगे वह एडिटिंग ओप्शन में पूछेगा तो हम एक पर्टिकुलर कोई सेंटेंस बेगनिंग में और एंड में अगर लगाना चाहते हैं तो कैसे हैं और यह एडिटिंग में क्या क्या चाइज करेगा है टाइटल चेंजों करेगा डिस्क्रिप्शन चेंज करेगा टैग चेंज करेगा विजबिलिती चेंज करेगा ओंटिययन्स uh automatic chapter बनाएगा बनाएगा, caption certificate का option को on करेगा दोनों को, category change कर देगा, आपके इस category के एक साथ आप पूरा bulk में change कर सकते हैं, कोई particular comment आप अपने description में लिखना चाहते हैं, तो वो add कर देगा, embedding करेगा किसी particular video का या link का, license आपको यह अपना डाल सकते हैं, recording date change कर सकते हैं, short, मालीजे एक देट पर आपने देट सारे video डाल लें, तो उनके सब की एक खटा update change कर सकते हैं, short sampling का आप option on कर सकते हैं, user rating आप कर सकते हैं, मालीजे सारे users को आप rating करना चाहते हैं, तो वो कर सकते हैं, video language आप एक साथ सब जगा चेंज कर सकते हैं, तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हम लोगों को title में, description में क्या-क्या बदलना है, तो मालीजे हम लोग description में लिखना है, welcome to my channel, तो यहाँ पर आप उसको लिख सकते हैं, beginning में चाहे, end में, और उसके हिसाब से आप, यहाँ आ रहा है, insert beginning, insert end, replace all और remove, आप remove भी कर सकते हैं particular text को, तो यहाँ पर हम मालीजे केवल welcome लिखते हैं, welcome to my channel, हमें लिखना है अपने वीडियो में, description में, कि welcome to my channel, तो insert at beginning हमने किया, इसको update कर दिया, जब हम update करेंगे, तो यह दोनों वीडियो जो हमने select किया है, उसमें वो welcome to my channel, डाल देगा, तो यह कह रहा, you are about to update the selected video, this update cannot be stopped once it has started, तो आपको सोच समझ के ही, इसको yes करना होगा, क्योंकि अगर एक बाई यह बद, डाल देगा information को, तो फिर नहीं बदलेगी, फिर आपको, उसको remove करना पड़ेगा, तो update video हमने करा, और देखेंगे कि हमने जो sentence डाला है, वो description में जाता है, कि नहीं जाता है, तो यह update करने में थोड़ा सी time लेगा, update video is safe, navigate away, wait before making another bulk update, दूसरा bulk update बनाने के लिए, आपको थोड़ी देर और wait करना पड़ेगा, और इसी तरह जैसे हम beginning में डाल रहे हैं, वैसे हम end में भी sentence को add कर सकते हैं, माल लीजे hashtag आपको डालना शॉट में, तो हर शॉट के बाद वो कहता है, है शॉट्स लिखिये, तो आप title में जाकर के end में है शॉट्स एड़ कर सकते हैं, सारे शॉट्स में, तो इस तरह से updating ये bulk में कर देगा और आपका time बचेगा, या समझ लीजे कि कोई आपने link डाला अपने social media का या website का, और वो change हो गया है, अगर वो change हो गया है तो आप bulk में उसको change कर सकते हैं, ये थोड़ा time ले रहा है, ले ले लेगा तो वो जो amendment करेंगा वो आपको दिखाएगा, तो थोड़ा सी बेट करना ही पड़ेगा, तो कि वो processing कर रहा है, तो वो कह रहा है आप दूसरा काम इस बीच कर सकते हैं, तर ने कि, देखें, यहां पर welcome to my channel आ गया, जो हमने आप से कहा था कि यह इसमें आ जाएगा, तो इसको on करके आप देखें, welcome to my channel आ गया, इसको रखना चाहिए, तो रखें, नहीं रखना चाहिए, तो डिलीट भी कर सकते हैं, इसी तरह से आप टेक्स इसमें, इंटरनेट बहुत स्लो है, इसमें आपको दिखाते हैं, इसमें हैश्टेक्ट जो आपने, जो डाला है, वो शॉट्स में सारे हम हैश्टेक्ट डाल सकते हैं, तो इस बल्क एडिटिंग के लिए आपका इंटरनेट का कनेक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए, इसी तरह से हम end में टेक्स डाल देंगे, इसी तरह से हम beginning में टेक्स डाल सकते हैं, और टेक्स को रिमूब भी कर सकते हैं, और रिप्लेज भी कर सकते हैं, तो अगर आपका इंटरनेट सही है, तो आप इस काम को अच्छे से कर सकते हैं, और अगर बहुत अडवांस आपको अडिटिंग चाहिए, तो आप ट्यूब बड़ी यूज कर सकते हैं, ट्यूब बड़ी में बहुत अच्छी फसल्टी दिवी है, और वो बहुत अच्छा काम करता है, जिसके तुरू आप अपने डिस्क्रिप्शन को अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, जब आपके पास वीडियो बहुत अधेखोंगें, अभी आप चाहते हैं कि पूरी टाइटिल ही बदल जाए, तो टाइटिल में रिप्लेस आप्शन में जाकर कि आप उसको रिप्लेस आप्शन में मिलता है, जो टाइटिल आप दे दिजेगा, एड़ टेक्स में वह वाली टाइटिल रिप्लेस होगा है, यहां आजाएगे, तो दिस अल टुदे विवर, प्यों लाइब इस इंफोर्मेशन प्रीज शेयर और सब्सक्राइब, यह इन्टरनेट बहुत श्यों है, तो आपको और भी ऑप्शन इसमें दिकाते, और क्यों बड़ी का प्रो वर्जन आप ले लीजिए, उसका लाइसेंस ले लीजिए, तो आपको ज़्यादा काम भी करना पड़ेगा, वो कोदी आपका मैनेज करेगा, और आपका चैनल सही हो जाएगा, प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल और आपको अगर किसी और स्पेशल टॉपिक पर कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए, तो प्लीज आप मेरे को लिखिएगा, कमेंट में तो हम उस पर वीडियो बना देंगे,